Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आज मैं अपने चांदनी के प्लांट को, जिसको मैंने कटिंग से ग्रो किया था, उसको मैं ट्रांसप्लांट करने वाला हूँ एक बड़े गमले के अंदर। देखिए, अब सब कटिंग तो लगा लेते हैं, कटिंग सक्सेसफुली ग्रो भी हो जाती है, लेकिन जब हम ट्रांसप्लांट करते हैं तो जो हमारा प्लांट है वो मर जाता है। तो ऐसी कौन सी बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए कि जब हम अपनी कटिंग को बड़े गमले के अंदर ट्रांसप्लांट करें तो हमारा जो प्लांट है वो हेल्थी रहे और बहुत अच्छी फ्लावरिंग करे और उसके मरने के जो चांस है या जो शौक में जाने के चांस है वो बिल्कुल कम हो जाए। तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए जब भी आप कटिंग को जो है वो ट्रांसप्लांट करते हैं। तो ये मेरा चांदनी का पौधा है, कटिंग से मैंने बहुत सक्सेसफुली जो है इसको ग्रो कर लिया है। तो अब मुझे क्या करना है कि सबसे इंपॉर्टेंट काम कि इस प्लांट को मुझे ऐसे हाथ से पकड़ के जो उखाड़ नहीं देना है, नहीं तो क्या होगा कि जो रूट बाउल है वो डिस्टर्ब हो जाएँगी, टूट जाएँगी, और रूट बाउल डिस्टर्ब होने से जो प्लांट है वो शौक में जा सकता है या मर सकता है। तो मुझे सबसे पहले बहुत ही सावधानी के साथ पूरी मिट्टी के साथ जो है इस गमले से इस प्लांट को निकालना है। और मैं चाहता हूं कि मेरा गमला भी जो है वो सेफ रहे, तो मैं गमले को तोड़ना नहीं चाहता ताकि इसमें एक नई कटिंग में ग्रो कर पाऊँ। तो मुझे क्या करना है, सबसे पहले आप देख सकते हैं कि कोई भी आप गार्डनिंग टूल्स लेके साइडों से, मैंने तो फॉग लिया है, साइडों से इसको लूज करेंगे। ये देखिए, साइडों से लूज करना इसको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साइडों से लूज करने के बाद जो गमला है उसको मैं ऐसे हल्के हाथ से जो है वो प्रेस करूँगा ताकि इसकी जो मिट्टी है साइड वॉल को छोड़ दे। तो ऐसे बहुत ही हल्के हाथ से थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे और प्रेस करने के बाद आप देख पाएंगे कि थोड़ा सा ऐसे, ये देखिए, और थोड़ा सा नीचे ऐसे टैप कर लेंगे हम, ताकि ये देखिए इस तरीके से टैप करेंगे तो जो प्लांट है वो पूरा का पूरा जो है वो रूट बॉल के साथ निकल जाएगा। थोड़ा सा हार्ड वर्क मुझे करना होगा, या फिर अगर नहीं निकल रहा है तो नीचे आपको पता है कि हॉल्स होते हैं, अगर पॉलीथिन में होता तो पॉलीथिन को मैं हटा देता, पर मैं थोड़ा सा यहाँ पे वर्क करूँगा और ये जितने भी हॉल है उसके अंदर से स्पून को इसके अंदर डाल दूंगा ताकि नीचे से जो भी इसका पकड़ होगा वो आसानी से जो है वो रिमूव हो जाए। तो अब मैं इसको बहुत ही आसानी से जो है वो निकाल पाऊंगा। थोड़ा सा ऐसे हिला लेंगे इसको और बड़ी आसानी से आप देख सकते हैं कि ये देखिए, तो इस गमले के अंदर बहुत ही आसानी से जो है वो ये प्लांट जो है वो मेरा निकल चुका है, ये देखिए। और आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी हेल्दी रूटिंग जो है इसके अंदर हुई है और नीचे से कुछ रूट भी जो बाउंड है वो हुई है। तो नीचे की जो रूट बाउंड है मैं उसको जो है वो रिमूव कर दूंगा। ये देखिए, रूट को रिमूव आप कर दीजिए, रूट बाउंड ना होता कि मैं बड़े गमले में शिफ्ट करूँ तो ये बहुत अच्छी ग्रोथ जो है वो कर पाए।
और प्लांट जो मेरा हेल्थी हमेशा रहे और सालों साल चलता रहे, क्योंकि चांदनी के प्लांट को जो एक बड़े गमले की ज़रूरत होती है, छोटे गमले में बहुत अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाता, फ्लावरिंग तो कर देता है, फ्लावरिंग ये एक बार कर चुका है, लेकिन अब मैं इसको बड़े गमले में रिपोर्ट करता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने इसको रिपोर्ट करने के लिए 12 से 14 इंच का जो गमला है वो ले लिया है, 12 इंच का गमला है। और देखिए एक और बात मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी आप परमानेंट प्लांट को जो है वो गमले के अंदर लगाते तो जो सोइल है आपको बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन सोइल बनाने की ज़रूरत नहीं होती है। नॉर्मल गार्डन सोइल के अंदर भी आप इसको लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा चल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा इसमें जो सैंड या बालू का इस्तेमाल कर ले ताकि थोड़ा सा ड्रेनेज अच्छा हो जाए मिट्टी का, और खाद वगैरह मिलाने की ज़रूरत जो है इसके अंदर नहीं होती है, क्योंकि जो परमानेंट प्लांट होते हैं उनको हमें रेगुलरली खाद पानी देना पड़ता है। तो मिट्टी में अगर आप खाद जो है वो नहीं मिलाएंगे तो भी बहुत अच्छा रहेगा। तो ये सोइल मेरी प्रिपेयर हो चुकी है, पहले से प्रिपेयर करके रखी है मैंने, और मैंने इसके अंदर गार्डन सोइल और सैंड का इस्तेमाल किया है दोनों ना। सैंड मैंने सिक्सटी परसेंट रखा है, गार्डन सॉइल मैंने फोर्टी परसेंट रखा है। अब मुझे क्या करना है, देखिए यहाँ पर गड्ढा खोल लेता हूँ, और जैसा मैंने रूट बाउल के साथ निकाला था ना, बिना रूट बाउल को डिस्टर्ब के पूरा का पूरा ऐसे ही इसके अंदर जो है वो रख देना, अच्छी तरह से जमा देना है। ये देखिए अच्छी तरह से बिल्कुल मिडल में आप सेंटर में इसको लगाइए तो अब इसकी ग्रोथ जो है वो बहुत अच्छी हमारी होएगी। और देखिए जब आप इसको लगा दे तो ऊपर से आप सोइल से कवर करना ना भूलें। ये जो ऊपर वाला हिस्सा है रूट का आपको जो है वो दिखाई नहीं देना चाहिए, और आप चाहें तो इसको हल्क अच्छी तरह से जमाना है तो साइड से उंगलियां ऐसे डाल के मिट्टी को पूरी तरह से जो है वो टाइट कर लेना है, ये बात का ध्यान रखना। ये देखिए इस तरीके से पूरी मिट्टी को जो है वो, ताकि इसकी जो पकड़ है वो बहुत मजबूत हो जाए गमले के साथ और ये बिल्कुल भी निकले ना। तो ऐसे साइड से और जो भी इसका गैप है वो भी हट जाए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने पूरा कवर कर दिया है अच्छी तरह से, ये जो है वो लगा दिया है, ये देखिए। और थोड़ा हल्के हाथ से इसको या फिर जो भी आपके पास गार्डनिंग टूल्स है लकड़ी वगैरह से आप इसको प्रेस कर दीजिए। और अब आप इसके अंदर जो है वो पानी डाल दीजिए, पूरा पानी इसके अंदर डाल दीजिए। और खाद जो है मैं पंद्रह से बीस दिन के बाद इसमें गुड़ाई करके खाद दूंगा, अभी मत दीजिएगा। तो ये हमारा प्लांट जो है वो ट्रांसप्लांट हो चुका है। तो उम्मीद करूंगा कि वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching.